लाइक दू वीडियो, सब्स्क्राइब चैनल और क्रेस्ट वीडियो अपडेट हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब आज मैं आपके लिए बहुत ही जवर्दस्त एक हेर पैक लेके आई हूँ एक हेर सेरम आप बोल सकते हो जिसको आपको आफ्टर वाश यूश करना यानि की बाल धूने के बाद यूश करना सबसे पहले इसका कलर देख लिए कितना जेट ब्लैक है न तो ये आपके बालों में धुलेवे बालों में अराम सब इसको लगा के रख सकते हो और चाहो तो सेम डे वाश कर सकते हो तीन से चार घंटे के बाद या फिर नेक्स डे भी वाश कर सकते हो तो सबसे पहले चलते हैं वीडियो पर देखते हैं कैसे बनाना है इसको तो इसके लिए हमने सबसे पहले जो चीज ली है वो है लोहे की कड़ाही ली है और इसमें मैं डाल रही हूँ एक ग्लास पानी एक से दिर ग्लास पानी मैं ज़े डालनी है अगर आपका बाल लंबा है और या फिर आपके बाल छोटे हैं तो आप बानी उपर नीचे कर सकते है और इसमें सबसे पहला जो चीज है वो है मीठी नीम यानि की कड़ी पत्ता जिसको बोलते हैं तो यहाँ पर मैंने एक handful आप एक कटोरी भी बोल सकते हैं कड़ी पत्ता डाल दिया है और कड़ी पत्ता बालों को खाला करने में कितना help करता है आप सब जानते हैं और बहुत beautiful औ जल्दी solve होने वाली है तो इस तरह से मैंने कड़ी पत्ता डाल दिया है अब जो दूसरी चीज है वो है इसमें हम डाल रहे हैं आवला पाउडर मैं यहाँ पर दो चम्मच डाल रही हूं और आवला पाउडर आप चानते है कि रिच इन वाइटमिन सी है बालों को काला करने पाउडर बना रही है वो डाल दिया साथ ही एक चम्मच हमने मेथी दाना डाला है इन सब को बॉइल करना है और इसके बाद जो हमारा लास्ट और में इंग्रीडियन्ट है वह हमारी चाय पत्ती हम इसले डाल रहे हैं क्योंकि बहुत ही अच्छा कलर आता है चाय पत्ती में एक बहुत ही जवरदस्त कलर देता है उसके अंदर बहुत सारे अंटी आक्सिडिंट होते हैं जो मारे बालों पे बहुत ही अच्छी रंगर चड़ाते हैं इस चीज को आपको अच्छे से सिम पे बॉइल करना है करीबन दस से पंदा मिनित तक मैंने इसको उबाला था इसके बाद मैंने धीरे धीरे आंश को सिम कर दी और सिम पे मैंने 15 मिनिट इसके पकाया था कि जितना भी गुड़ने से सारी चीजों का कड़ी पत्ता आवला मेथी सारी चीजों का चैपत्ती का जबरदस्त कलर आ जाए तो इस तरह से मैंने सिम पे छोड़ दिया था आपक अब आप इसको अपने बाल पे wash किये वे बाल को द्हो न एक चली इससे आप बालो को दो लीजे और फिर हैं बालो को टाी पर की तरफ और तक फोड़ दीजे तीन से चाल घंटे तक फोड़ दीजे या फिर अब धो किसी चीज से पुराने कपड़े से पोच डाली और छोड़ दीजे नेक्स आप वाश कर सकते हैं या सेम दे आफ रात में तेल लगा लिजें और नेक्स दे इसको शैंपू से वाश कर लिजे बहुत लगा लिए पूरे बालों पे और उसके बाद आप एक काम कीचेगा दो से तीन घंटे बाद या चार घंटे बाद आप इसको नॉमल वाटर से दोलीजे और उसके बाद आप नेक्स टे शैंपू कीचेगा सेम दे आप चाहे तो रात में तेल लगाईगा इससे क्या होगा अब आप यह जो जो तरीका पता है ना गर्मियों में बहुत ही अच्छा है आप इसको अपने बालों में लगाऊगे तो आप फील करोगे एक थंड़क आपको महसूस होगी और बहुत अच्छा अच्छा अपको लगेगा आप जब भी इसको ट्राइ करो मैं तो बहुत यह वीक में आप दो बार कम से कम इस चीज को ट्राइ करो मैंने भी इसको ट्राइ किया है मैंने इसको पीछले दो तीन वीक से मैं इसको ट्राइ कर रही हूँ और बहुत अच्छा का लगाता है अगर आपके बाल काले नहीं आपको करने हैं आपके बाल सफेद नहीं है फिर भी मैं इस रिपीट करती हूँ वीक में मतलब अल्टरनेट तीन से चार दिन के बाद फिर इसको रिपीट करती हूँ तो बहुत अच्छा जबरदस्त कलर आता है आपको भी अगर सफेद बालों की यह इश्यो है तो मेरे इस वीडियो को जरूर ट्राइ कीचेगा और अगर आपक को नोटिफिकेशन नहीं मिलती इसलिए मुझे यह बताना बहुत ज़रूरी था कि आप और अपको नोटिफिकेशन नहीं मिल रही है तो प्लीज वापस से जाके अप उसको अन्सप्सक्राइब करके सब्सक्राइब कीजए तो इस तरह से आपको भी अपने पालों में यू पेस्ट नहीं होगा और बिलकुल बराबर के बाल में होगा है